हेलो सजटेटिरियोग वेलकम तू माई चानल टारो डिवाइन लव में मैं वह शिवांगे और आपके लिए लेकर आगूं यहाँ पर लव रीडिंग नो कॉंटक्स सिच्वेशन की वस्स देंकी सो गाइस इस कलेक्टिव रीडिंग अगर आप से रेजोनेट होता है तो रख तक हाले कैनला सब्सक्राइब करने के लिए हमें सपोर्च करने के लिए थैंक हुआ है जलो डीटिर औरे थैए आपके सिच्वेशन में करेक्टिव में आपके पाटनर के लिए यहां पर इनर्जी इस तरह आ रहे हैं कि आप इस रिलेशन्शिप को लेना चाहते हो ग्रोध करना चाहते हो आप इस रिलेशन्शिप के बारे में बहुत जादा सोच रहे हो कि यह क्या होगा और कैसे होगा किस तरह से इस रिलेशन्शिप में जाए और किस तरह से एक्शन लिया जाए एक्शन के क् आपको फैसे बीना एक्शन के कोई बी मोड में नहीं यह। साफ्याइक्श कोई मोड में वही और तहना चाहिए सब्सक्राइब कर देखते हैं कि आप अपने इंटुशन को फॉलो करते हो इस रिलेशन्शिप को एक्चुल में आपने पॉजिटिव ले लिया है कि इस रिलेशन्शिप के लिए आपने अपने आपको जीस तरह से यानि आपको ऐसे लग रहा है कि यासी डिजायर लव है और इसको बहुत सालेंटली और बहुत अच्छे से सोच समझ करें अकर इस रिलेशन्शिप को लेना चाहिए इस तरह के नजी आपर आ रहे हैं आपके पार्टनर के एनरजी और यू ग्रेट दश्रन यह परसंट बहुत जादा पॉजिटीव और यह परसंट बहुत जादा पॉजिट्यू मेंफिस्ट भी कर रहा है यह परसंट को पता है कि आंगे क्या होने वाला इस dentace relationship में में बहुद रहा है अपने आपकोई ट्रांसपर भी कर रहा है आपके आप में पेज ऑफ सॉर्स डेथ एंटेनों फॉर्स यहां पर है कि यह रिलेशन आप फिर से नए से स्टार्ट करना चाहते हूं आपके लाइफ का एक आपके जीवन का शायद एक न्यू रिलेशन्शिप यहां पर दिख रहा है तो आप यहां पर इस इस रिलेशन्शिप के बारे में बहुत जादा सोच रहे हो कुछ लर्निंग कर रहे हो कुछ समझ रहे हो कि exactly क्या है किस तरह से यह आगे जाएगा इसमें बहुत जादा एफर्स लगा रहे हो और आगे बढ़ने की कोशिश कर रहे हो इस तरह की एनजी यहां पर आ रही है सो आप रिस्टार्ट करना चाहते तो यह न्यू रिलेशन्शिप ओके सो आप यहां पर जो भी अपने अपने आपको हील भी कर रहे हो अपने आपको पास को पास की जो भी बात हैं आपके लाइव की वह आप यहां पर रिलीज कर रहे हो हील कर रहे हो और यहां पर आगे बढ़ना चाह रहे हो इस रिलेशन् मैंने का ना यह परसन मेनिफेस्ट कर रहा है पॉजिटिव ओके सो यहां पर यह परसन आपके तरफ अट्रैक्ट है यह परसन आपके लिए आना चाहता है यह परसन कि बहुत जाओ जाओ और अपने क्लियारीटी रखना चाहता है कि आपके लिए यहां पर कुछ ना कुछ है यह परसन फिर भी सालेंट मोड में चल रहा है ना उनके इमोशन आपको दिखा रहा है ना फिलिंग्स आपको दिखा रहा है ना कुछ भी दिखा रहा है बस एक सालेंट एकदम शान्त है एकदम पीस्फूल एनरजी में यह पैसर आपको कुछ भी शोन नहीं करना चाहते हैं इनको लगता है कि डिवाइन गाइडेड अधियाम पनाएगा और उसके वज़े उसके वज़े से यहां पर बाते होंगी तो वहां उसके लिए वो परसंट रेरी है कि क्लियर कम्यूनिकेशन करने के लिए आपके साथ में सब्सक्राइब आपके लिए यहां पर आपके लिए यहां पर कहां जा रहा है कि आपको कंप्यार नहीं करना है ना ही कोई ओर तिंकिंग करना है आपको ना यहां पर कोई कॉंपटिशन में उतारना है कि नहीं यहां आपको मिलने ही चाहिए ऐसा ऐसा नहीं है आप बस सालेंटली यहां पर पीसफुल एनरजी में बस पॉजिटिव मेनिफेस कर सकते हो यहां पर यह गाइडलाइन दी जा रहे है अगर आप यहां पर आपको यहां पर डीप डीप कोर में सोचने के बहुत ज़रुएता है कि रियली आप कितना डीप लव डीप लव इस परसंट से करते हो ओके आप कितना यहां पर यह परसंट के लिए आप अपने आपको रेडिय करते हो आपका क्या उपीनीन है आपका तो सके ऊपर ज़्यादा उसके उपर सोचने की जरुवत है ना कि आपके आउटसाइड क्या चल रहा है क्या नहीं उसके बारे में नहीं सोचना है अंदर इनर पीस में आपको देखना है कि आपको कितना प्यार है इस पैसेंट के लिए बख़िए हाँ नहीं है इसा लग रहा है कि आपको आपके लाइफ में कुछ है नहीं कुछ ग्रोथी नहीं है लवी नहीं हלिया है इमोशन इप और सो परॉन तो से यह इसे निकलना है पर आप बाहर निकलए आपके इस रिलेशन्शिप में growth होगी क्योंकि आपर the sun का card यहीं बताता है कि आपका bright future हो सकता है आपका bright relationship हो सकता है बट अगर आप खुद एक side से one side से अगर low low energy में जाओगे तो यहाँ पर ठीक से growth नहीं होगी ओके तो अपने आपको उस तरह से यहाँ पर अगर आप बिल्डप कर रहे हो तो उस तरह के से अपने आपको बहुत अच्छा बिल्डप कीजिए ना कि अपने आपको low energy में लेकर जाहें okay so Sagittarius Angels के तरफ से guideline for this situation आपके लिए okay so आपको so guys यहाँ पर energy वही आ रहे है four of cuffs the hermit and s of cuffs so यहाँ पर यह कहां जा रहा है अगें आप अगर अपने आपको बहुत जादा nervous और बहुत जादा आप अपने आपको depression में लेकर जा रहे हो तो यहाँ से अपने आपको निकालने के बहुत जरूर रहता है the destruction of daily life यहाँ से निकलो your own world wake up so आपको wake up किया जा रहा है बार बार कि आपको बहुत जादा low energy में नहीं जाना है आपको बाहर निकलना है okay so आपके लिए आपर फिर से यहाँ पर energy आ रही है कि आप silently पहले आपने आपको self-discover करो और आपका अगर यह partner है आपका यह soulmate है आपका अगर twin flame है true twin flame है true soulmate है तो यह definitely है आपके life made union के लिए आपके साथ में एक friendship जरू बनाएगा इस तरह के energy आ रही है वा तो यहाँ पर फिर से 10 अंका कड़ा है आपको यह कहा जा रहा है कि a time of great joy and success so gratitude to the divine divine को gratitude पे किजिए जितना day प्राइब पे कर सकते हो उतना यहाँ पर थार्ट ताइम तीन डेक से आपके लिए 10 अंका कड़ा है इस सिच्वेशन से अगर अपने आपको अगर बहुत ज़्यादा देर अपने आपको उसी सिच्वेशन में रखेंगे तो आप लो लो energy में चले जाओगे ना कि अपने आपको बहुत ज़्यादा अप्रेट कर पाओगे सो अपने आपको डिस्ट्रक करने से बजा है आप बहुत यहाँ पर ग्रोथ कीजिए आप यहाँ पर अपने आपको हील कीजिए कि यह रिलेशन अगर ट्रू सोलमेट है और ट्विन फ्लेम है तो डेफिनेटली यह रिलेशन आज नहीं तो कल कभी ना कभी ज़रूर होगा सो पॉजिटिव सोचे और पॉजिटिव आगे बड़े अपने लाइफ में ओके सो गाइस मैं यहाँ पर यह रिडिंग प्लोज करती हूं आई ओप यू लाइक दिस रिडिंग नेक्स वीडियो में मिलते हैं न्यू टॉपिक के साथ मैं तबते के लिए बाइबार टेक्या थैंकि सो मच नमस्ते और जाए हिन